Hello everyone, welcome back, this is Rohit Semwal. तो आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना GeM ट्रेनिंग कोर्स और बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे कि सर कब स्टार्ट करने वाले हो, कब स्टार्ट करने वाले हो। तो मैं भी बहुत एक्साइटेड था इस सीरीज़ को स्टार्ट करने के लिए, बट थोड़ा सा प्रिपरेशन चल रहा था ताकि हम आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा पाएँ। तो स्टार्ट करेंगे, जैसे मैंने बताया था फुल GeM ट्रेनिंग कोर्स हम लोग इसमें करने वाले हैं। तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे हम, हर एक टॉपिक कवर करेंगे, हर एक स्टेप कवर करेंगे। तो आज हम स्टार्ट करेंगे GeM रजिस्ट्रेशन से, है ना। तो रजिस्ट्रेशन पे जाने से पहले, रजिस्ट्रेशन करने से पहले मैं थोड़ा सा ना बताना चाहता हूँ आपको GeM के बारे में कि GeM है क्या, GeM किस तरीके से वर्क करता है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग क्या करते हैं कि डायरेक्टली अपने प्रोडक्ट अपलोड करने लग जाते हैं, सर्विसेज अपलोड करने लग जाते हैं और फिर उनको प्रॉब्लम आती है, तो फिर उनको समझ में नहीं आता कि प्रॉब्लम आ क्यों रही है और उसका फिर आपका सोल्यूशन क्या है। तो उस चीज़ के लिए ना समझना बहुत ज़रूरी है कि GeM किन पैरामीटर्स पे वर्क करता है और GeM किस तरीके से यूज़ करना है। तो वो हम इस पूरे ट्रेनिंग कोर्स में ना मैं आपको उसको समझाने की कोशिश करूँगा और मैं ट्राई करूँगा कि बहुत अच्छे से मैं आप लोगों को उसको समझा पाऊँ। तो GeM जो है ना एक प्रोक्योरमेंट पोर्टल है, दो टू थाउजेंड सिक्सटीन में Government ने लॉन्च किया था, इंडियन Government ने लॉन्च किया था। उससे पहले आप टेंडरिंग करते थे, ई प्रोक्योरमेंट पे करते थे, रेलवे पे करते थे, या कोई भी स्टेट की वेबसाइट पे जो टेंडरिंग होती थी वो अलग थी, बिल्कुल ही अलग थी GeM से रिलेटेड, है ना। आपको कहीं से कोई टेंडर आईडी मिलती थी, कहीं से कोई टेंडर नंबर मिलता था, आप डायरेक्टली क्या करते थे, उस वेबसाइट पे जाते थे, उस पे अपना रजिस्ट्रेशन करते थे कंपनी का और डायरेक्टली टेक्निकल डॉक्यूमेंट अपलोड करे, फाइनेंशियल अपलोड करे और अपना डिजिटल सिग्नेचर लगा के अपना टेंडर सबमिशन उसमें हो जाता था। GeM ना सर एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, ये थोड़े डिफरेंट पैरामीटर्स पे बना हुआ है, अलग तरीके से तरीके से ये रिएक्ट करता है। तो इसमें वैसा नहीं चलता कि आपको कहीं से टेंडर आईडी मिले और आप डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन करके उसमें पार्टिसिपेट कर दो। ये एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, ई कैटलॉग कैटलॉग बेस्ड प्लेटफॉर्म है। तो इसमें हमें क्या करना होता है, किसी भी टेंडर को पार्टिसिपेट करना है, चाहे वो प्रोडक्ट है चाहे सर्विसेज है, इसमें हमें पहले कैटलॉगिंग करनी होती है। हर एक, मान लीजिए कि एग्जांपल मैं ले रहा हूं, अगर आपको फर्नीचर के प्रोडक्ट्स में डील करना है, फर्नीचर के टेंडर में पार्टिसिपेट करना है और आपको कहीं से फर्नीचर का कोई टेंडर नंबर मिल जाता है जिसमें फर्नीचर मांगा गया है, तो अगर आप चाहें कि डायरेक्ट फर्नीचर के उसमें पार्टिसिपेट करना तो आप नहीं कर सकते। पहले आपको अगर फर्नीचर कैटेगरी में डील करना है या फर्नीचर के प्रोडक्ट में डील करना है या फर्नीचर के टेंडर में पार्टिसिपेट करना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, फर्नीचर कैटेगरी का उस जिस कैटेगरी में वो टेंडर निकला है उसका कैटलॉगिंग करना होता है। तो ये कुछ चैलेंजेस GeM पे आते हैं जो लोगों को नहीं समझ में आते, तो वो हम इस पूरे कोर्स में सीखेंगे कि कैसे उनके बारे में समझना है, कैसे आ, किस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है। तो इस ट्रेनिंग के पीछे यही मोटिव है कि आप लोगों को बताना कि GeM किस तरीके से वर्क करता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग रजिस्ट्रेशन पार्ट से। तो आज हम सीखने वाले हैं रजिस्ट्रेशन GeM पे कैसे होता है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए ना GeM पे जाना बहुत ज़रूरी है, GeM पे पहुंचना बहुत ज़रूरी है, है ना।
Registration के ना अभी लोग क्या करते हैं कि सीधा GeM पे जाते हैं, GeM पे Registration जिनको करना होता है, और गूगल पे टाइप करते हैं GeM Registration। और GeM Registration जब वो टाइप करते हैं गूगल पे तो यहाँ पे उन्हें कुछ ऊपर ऊपर वेबसाइट मिल जाती है, जैसे इस तरीके की वेबसाइट जो बनी हुई है। तो ये ना फेक वेबसाइट्स हैं। लोगों ने क्या कर रखा है, फेक वेबसाइट बना रखी है और उसमें क्या कहते हैं गेटवे लगा रखे हैं, दो दो तीन तीन हजार रुपए की वो पेमेंट ले लेते हैं और Registration भी नहीं करके देते। तो ये फेक वेबसाइट्स हैं, प्राइवेट वेबसाइट्स हैं। तो जब भी आपको GeM पे Registration करना है ना, हमेशा ऑफिशियल ईमेल, ऑफिशियल आपको एड्रेस पे जाना है, ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है, जो है gem dot G O V dot in. Government की कोई भी वेबसाइट होती है वो हमेशा जी ओ वी डॉट इन से होगी, एन आई सी डॉट इन से होगी। इस तरीके की वेबसाइट किसी भी Government की नहीं होती है ना, इस तरीके की वेबसाइट आपको Government की देखने को नहीं मिलती। एन आई सी डॉट इन या जी ओ वी डॉट इन, इस तरीके से ईमेल जो ऑफिशियल वेबसाइट एड्रेस होता है Government का वो इस तरीके से होता है। तो जब भी आपको विजिट करना है GeM Registration के लिए या GeM से रिलेटेड कोई भी वर्क के लिए, तो आपको gem dot G O V dot in पे विजिट करना है। तो इस तरीके का कुछ लैंडिंग पेज आपके सामने आता है। ये होम पेज है GeM की वेबसाइट का। अभी हमें साइन अप करना है, हमें नई प्रोफाइल बनानी है, Registration करना है GeM पे। तो जब आप यहाँ पे साइन अप पे लेके जाते हैं कर्सर को, तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन टाइप का खुल जाता है और दो ऑप्शन आपके सामने आते हैं, एक बायर और सेलर। बायर हर एक केस में Government ऑफिशियल होता है, Government डिपार्टमेंट होता है। कोई भी सेलर या आप और मैं बायर अकाउंट नहीं बना सकते हैं, तो हमें एज अ सेलर रजिस्टर करना है। तो सेलर Registration करने के लिए हम सेलर पे क्लिक करेंगे। GeM पे Registration फ्री ऑफ कॉस्ट है, सिंगल रुपीस, एक रुपया भी आपको देने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। कोई भी पैसा आपको नहीं देना है Registration के लिए, GeM पे रजिस्टर करने के लिए। तो ये आपको इस तरीके से आपके सामने ये पेज खुल जाता है। आपको रिव्यू टर्म्स एंड कंडीशन पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके की अंडरटेकिंग आपको देनी है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से कुछ आपके सामने GeM ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिजनेस टाइप क्या है, आपका जो बिजनेस एंटिटी है वो किस टाइप का है। प्रोपाइटरशिप है तो प्रोपाइटरशिप सेलेक्ट करेंगे, फर्म है तो फर्म सेलेक्ट करेंगे, कंपनी है तो कंपनी सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपके लिए एप्लीकेबल है आप उसे यहाँ पे सेलेक्ट करोगे। जैसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया प्रोपाइटरशिप। अपनी कंपनी का नाम डालोगे आप, जो भी आपकी कंपनी का नाम है वो आप यहाँ पे डालोगे। जैसे मैं अपनी कंपनी का नाम यहाँ पे डाल रहा हूँ, जो भी आपकी कंपनी के लिए एप्लीकेबल है आप वो डालोगे।
कंपनी का नाम डाल के नेक्स्ट करोगे आप, फिर आपको यहाँ पे ऑथेंटिकेट करना होता है, अपने आप को ऑथेंटिकेट करना होता है, अपनी आइडेंटिटी ऑथेंटिकेट करनी होती है, तो वो आधार कार्ड और पैन कार्ड से आप कर सकते हो। तो जो प्रोपाइटरशिप की जिनकी फर्म है तो उनका खुद का पर्सनल पैन कार्ड, खुद का आधार कार्ड लगेगा, या कोई ऐसी बिजनेस एंटिटी है जैसे फर्म है, प्राइवेट लिमिटेड है या एलएलपी है जिसमें एक से ज्यादा डायरेक्टर होते हैं, तो उसमें जो प्राइमरी यूजर बन रहा है GeM पे उस कंपनी का, उसके डिटेल्स लगेंगे, उसके क्रेडेंशियल लगेंगे, उसका आधार कार्ड लगेगा। तो जो भी आप यूज कर रहे हैं, आप खुद कर रहे हैं तो अपना आधार कार्ड, जो भी प्राइमरी यूजर बन रहा है उसका आधार कार्ड आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको आधार नम-, आधार नंबर डालने के लिए पूछता है, तो जो भी आपका आधार नंबर है आप यहाँ पे डालेंगे और आधार लिंक से मोबाइल नंबर जो होता है आपका वो आप यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पे डालेंगे जिसपे आधार कार्ड का ओटीपी आता है, ठीक है। आप इस तरीके से ये दोनों चीजें डालेंगे, टिक करेंगे, वेरीफाई आधार करेंगे, तो एक ओटीपी आपके आधार कार्ड से लिंक्ड मोबाइल नंबर पे पहुंच जाता है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद कुछ इस तरीके से GeM आपके सामने खुलेगा। मेरा Registration ऑलरेडी हो चुका है तो मैं इसलिए स्टेप बाय स्टेप आपको नहीं दिखा सकता कि क्या होगा, बट मैं कोशिश कर रहा हूं कि बिल्कुल आपको एग्जैक्ट उसी तरीके से बता पाऊं जिन स्टेप्स पे GeM पे Registration होता है। तो आप ओटीपी डालेंगे, ओटीपी डालने के बाद ना कुछ इस तरीके से GeM आपके सामने खुल जाएगा, एक प्रोफाइल तरीके की बन जाएगी। यहाँ पे आपको जहाँ पे ये हंड्रेड परसेंट दिख रहा है आपका जीरो परसेंट आएगा, और यहाँ पे ये जहाँ पे ग्रीन टिक आपको दिख रहे हैं सारी चीजों पे, आपके सामने ये एक्सक्लेमेशन साइन आएगा रेड कलर का। तो आपको एक एक करके ये स्टेप्स फिल करने हैं। जैसे पैन वैलिडेशन है, पैन वैलिडेशन पे आप पहले क्लिक करेंगे, अपना पैन कार्ड डालेंगे तो ये ग्रीन हो जाएगा, परसेंटेज बार भी बढ़ता चला जाएगा। तो एक एक करके आपको ये सारी चीजें फिल करनी है। पैन कार्ड डालेंगे, फिर कंपनी डिटेल में आप अपनी कंपनी का नाम डालेंगे, इनकॉर्पोरेशन डेट डालेंगे, सेव करेंगे। जैसे जैसे आप ये स्टेप्स फिल करते रहेंगे, बहुत ही इजी स्टेप्स है, कोई भी इजीली पढ़ के कर सकता है, किसी को भी फीस देने की जरूरत नहीं है। आप सिंपल से यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स डालनी है। जैसे जैसे आप डिटेल डालेंगे ये ग्रीन होता चला जाएगा, ये परसेंटेज बार भी बढ़ता चला जाएगा। तो आपको कंपनी डिटेल्स डालनी है, ऑफिस लोकेशन में आपको अपना ऑफिस एड्रेस डालना है और उससे लिंक्ड जीएसटी नंबर जो है आपका वो डालेंगे। बैंक अकाउंट में आपको अपना अकाउंट डिटेल्स डालना है कि कल को आपको GeM पे कोई ऑर्डर आता है तो उसका जो पेमेंट है वो किस बैंक अकाउंट में आप लेना चाहते हैं, तो वो डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी है। इसी तरीके से आपको ये सारे स्टेप्स फॉलो करने हैं। एमएसएमई सर्टिफिकेट में अगर आपके पास उद्यम है तो आपको उद्यम यहाँ पे डाल के, नंबर डाल के, अपना मोबाइल नंबर डाल के इसे वेरीफाई करना है।
एक इसमें प्रॉब्लम आती है लोगों को उद्यम वेरीफाई करने में। लोग जब उद्यम डालते हैं और यहाँ पे जब मोबाइल नंबर आपको डालना होता है ना, ये मोबाइल नंबर वही डालना होता है आपको जो आपके उद्यम सर्टिफिकेट में लिखा होता है। तो कभी कभार लोग मिस्टेक करते हैं कि उद्यम नंबर तो करेक्ट डाल देते हैं बट मोबाइल नंबर वो उस टाइम पे करंटली जो यूज कर रहे होते हैं या कोई दूसरा नंबर डाल रहे होते हैं तो ये वेरीफाई नहीं हो पाता। देखिए जो GeM का पोर्टल है ना वो Government की वेबसाइट से लिंक्ड है, आधार कार्ड की वेबसाइट से लिंक है, एमएसएमई की वेबसाइट से लिंक है, आईटीआर की वेबसाइट से लिंक है, और भी कोई Government वेबसाइट जो बनी हुई है उनसे लिंक्ड है। तो जब तक आप इसमें करेक्ट वैल्यू नहीं डालोगे तो ये आपका डिटेल्स फेच नहीं करेगा और आपको आगे प्रोसीड नहीं करने देगा, वेरीफाई नहीं करने देगा। तो उद्यम के केस में आपको वही नंबर यहाँ पे डालना होता है जो आपके उद्यम सर्टिफिकेट में डला हुआ है। जैसे जैसे आप ये डिटेल्स डालेंगे आपकी ये परसेंटेज बार फुल होती चली जाएगी, ये सारे ग्रीन होते चले जाएंगे। एमएसएमई आप डालेंगे, स्टार्टअप सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आपको येस करना है, नहीं है तो नो करना है। तो इसमें भी लोगों को कंफ्यूजन होती है, कई लोगों को लगता है कि उन्होंने नया बिजनेस स्टार्ट किया है तो वो स्टार्टअप है। नहीं सर, आप Government की नजर में स्टार्टअप तब बनते हैं जब आपको Government से स्टार्टअप सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो उसका भी एक प्रोसेस है, उसके लिए आपको अप्लाई करना होता है, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं, जो भी फीस है वो सबमिट करनी होती है। इनकेस अगर आपको स्टार्टअप सर्टिफिकेट मिल जाता है तब आप GeM पे क्लेम कर सकते हैं कि आप स्टार्टअप एलिजिबल है, आप स्टार्टअप सर्टिफाइड स्टार्टअप है Government की तरफ से। प्रोपाइटरशिप कंपनी स्टार्टअप के लिए एलिजिबल नहीं होती है, तो आप वो चेक करके स्टार्टअप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी डिटेल्स आप फिल करेंगे। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन होता है टैक्स असेसमेंट का। तो जिन भी लोगों की कंपनी की एज दो साल से ज्यादा है, मतलब जिस दिन आप Registration कर रहे हैं उस दिन आपकी कंपनी की जो एज है दो साल से ज्यादा है, तो टैक्स असेसमेंट आईटीआर डालना मैंडेटरी है GeM पे। अगर आपकी एज दो साल से कम है कंपनी की तो आईटीआर डालना GeM पे मैंडेटरी नहीं है। जिनकी कंपनी की एज दो साल से ज्यादा है तो उनको आईटीआर डालना बिल्कुल मैंडेटरी है। तो ये सिंपल से स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। आपका GeM पे Registration कंप्लीट हो जाता है, ये सारी डिटेल एक एक करके डालेंगे, ये ग्रीन होते चले जाएगी, परसेंटेज बार आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट होने के बाद एक कॉशन मनी आपको डिपॉजिट कराना है GeM पे, जो सबके लिए मैंडेटरी है। तो डैशबोर्ड में जाएंगे आप, डैशबोर्ड में जाने के बाद क्या होता है कि वहां पे एक ऑप्शन आएगा मैनेज कॉशन मनी का। मैनेज कॉशन मनी पे आप क्लिक करेंगे तो तीन बैंक सेलेक्ट करने के लिए बोलता है वो आपको, एक्सिस बैंक, एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक। तो उन तीनों बैंक में से किसी भी एक को सेलेक्ट कर सकते हो। उसका मतलब ये नहीं है कि आपका बैंक आपका बैंक अकाउंट उन तीनों बैंक में होना चाहिए, ऐसा नहीं है। किसी भी बैंक को आप सेलेक्ट करिए, उसको आप सेलेक्ट करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने अकाउंट डिटेल्स जनरेट हो जाती है। वर्चुअल आई वर्चुअल अकाउंट डिटेल्स ये होती हैं, आपके अकाउंट के लिए जनरेट होती है। तो इसमें आपको कॉशन मनी डिपॉजिट कराना है। तो कॉशन मनी एक तरीके का सिक्योरिटी अमाउंट है GeM पे जो सबको डिपॉजिट कराना है। ये इसलिए है ताकि GeM पे जितने भी सेलर्स रहे सारे जेन्युइन रहे, ताकि मतलब अगर कल को कोई ऑर्डर दे रहा है Government डिपार्टमेंट या कोई बायर आपको ऑर्डर दे रहा है तो जो सेलर उसको रिसीव कर रहा है वो जेन्युइन है। काफी बीच में ऐसा होने लग गया था कि लोग ऑर्डर ले रहे हैं बट उसे एग्जीक्यूट नहीं कर रहे, एक्सेप्ट नहीं कर रहे, तो जेन्युइन सेलर्स रहे, इसलिए छोटा छोटा अमाउंट सबसे डिपॉजिट कराया गया कि कल को आपको कोई पॉलिसी आप वायलेट करोगे GeM पे तो आपको पेनल्टी लगेगी, आपका अमाउंट कॉशन मनी से डिडक्ट किया जाएगा। तो वो कॉशन मनी सबको डिपॉजिट करानी है। जिनकी टर्नओवर वन सी आर तक है उनको फाइव थाउजेंड देनी है, जिनकी टर्नओवर वन सी आर से टेन सी आर के बीच में है उन्हें टेन थाउजेंड देनी है, टेन सी आर से ऊपर वालों को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड देनी है। तो ये मैंडेटरी है, सबको जमा कराना है, तो आपको भी जमा कराना पड़ेगा। कई लोगों का क्वेश्चन रहता है कि सर हम इस अकाउंट पे पेमेंट करेंगे तो GeM को कैसे पता लगेगा कि ये हमारा पेमेंट है। तो सर ये जो अकाउंट डिटेल्स है ना, ये वर्चुअल अकाउंट डिटेल्स है, ये खाली आप ही के अकाउंट के लिए जनरेट हुई है। तो जब इस अकाउंट पे आप पेमेंट करते हैं तो GeM का सॉफ्टवेयर, GeM का सिस्टम ऑटोमेटिकली फेच कर लेता है कि आपके अकाउंट से पेमेंट आ गई। ठीक है, तो ये आपको कराना मैंडेटरी है। हाँ, एक और बात, इन अकाउंट डिटेल्स पे खाली एनईएफटी, आरटीजीएस होता है, आईएमपीएस, फोन पे, पेटीएम वगैरह आप कॉशन मनी के थ्रू नहीं कर सकते, कॉशन मनी जमा कराने के लिए नहीं कर सकते। आपको एनईएफटी या आरटीजीएस ही करना होता है बैंक में जाके या अपनी नेट बैंकिंग को यूज करके। तो इस तरीके से GeM पे आप अपना Registration कर सकते हैं without any fees, free of cost और विदाउट आप किसी की हेल्प लेके, बहुत ही ईजी स्टेप्स है।
तो इस तरीके से आप लोग भी अपना GeM पे Registration कर सकते हैं जिनका नहीं हुआ है। यही सिंपल से स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं और GeM पे Registration हो जाता है आपका। अगर आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं तो मात्र एक घंटा या दो घंटा, मैं समझता हूं कि दो घंटे के अंदर आपका पूरा Registration कंप्लीट हो जाता है GeM पे। फ्री ऑफ कॉस्ट Registration है, कोई भी पैसे आपको किसी को नहीं देने हैं। आप खुद से भी चाहें तो बहुत ईजी स्टेप्स हैं, अपने आप अपना जो Registration है वो आप कर सकते हैं। तो ये हमारा आज का वीडियो था GeM Registration से फर्स्ट स्टेप GeM पे काम करने के लिए। सेकंड वीडियो हमारा आएगा बहुत ही जल्दी, उसमें हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे कि Registration के बाद हमें क्या करना है, तो वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरीके की वीडियो आप तक पहुंचती रहे। Thank you so much.